हेलो गाइस मुस्ट वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल हमारी इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है देखिए हम पिछली तीन-चार क्लासे टेंस पढ़ते भी आ हैं और टेंस के हम पास्ट इंडेफिनिट तक हमने परते कोंसेट को पूरा किया आज है जो हमारा टेंस रहेगा वह है पास्ट कंटिनियूर्स देखिए एक्जाम की द्रस्टी से यह टेंस भी अपने आप में बहुत इंपोर्टेंस रखता है एक कम से कम एक एक एक्जामपल इसका डेफिनेटली एक किशन इसका डेफिनेटली आपकी एक्जाम में होता है चाहे वो किसी भी प्रकार का एक्जाम क्यों नहों ठीक है तो देखिए आज हम यहाँ पार जो अपना पास्ट कंटिनियूर्स है इसके पढ़ते के कॉंसेट क क्लिर करते हैं ठीक है जरूरी यह है कि आपके जो पास्ट जो कंटिनियूर्स है वो कौन-कौन से कौंसेट रखता है उस कौंसेट तक हम पहुंच जाएंगे तो पास्ट कंटिनियूर्स हमारा अटमेटिकली कवर हो जाएगा देखिए सबसे पहले में बात हम यहाँ पर ब किस तरीके से खोती है तो देखि ही सबसे पहले आप लोग देखा होगा कि कोई बीनि जो हिंदी सेंटेंस होता है उसको जो हमि पास्ट 2020 स कह बाद घ्र होता है तो definitely आपका वो sentence है, वो past continuous का होगा, अब देखते हैं, एक जो English इसकी पहचान है, वो किस तरीके से बढ़ती है, तो वो हम जो इसकी पहचान या English में बनेगी, वो हम concept के मात्यम से देखेंगे, वो use जो इसकी rule है, उनके मात्यम से हम उन्हें देखेंगे, सबसे पहरे हम बात क helping work जो इसमें चलेगी, वो helping work रहेगी, was और was, और देखिये, हम सुरू से बढ़ते भी आ रहे हैं, वो जो है, वो एक singular subject के साथ में यूज मिलिया जगता है, ठीक है, यहां पर इतना ध्यान रखना, आई भी आपका कह रहेगा, singular रहेगा, ठीक है, आई है, ही है, सी है, इट है, और कोई भी एक name है, ठीक है, तो ऐसी स्तिती बनने पर हम यहां किसका उज करेंगे, was, जो singular subject बनेगा, उसके साथ किसका उज करेंगे, was का उज करेंगे, और देखिये, यहां पर आपका over है, यह word जो यूज होगा, वो plural subject के साथ होगा, ठीक है, अब देखिये, plural subject में य यू आ गया, वी आ गया, दे आ गया, ठीक है, और भी बहुत सारे जो name है, वो आ गया, ठीक है, अनेक name बगेरा जो भी है, वो यह दिया जाते हैं, तो अपना, यह subject क्या बनाएगा, इसका, plural subject बनाएगा, और वहां पर बनने वाली जो अपनी ही होगी, वो कौन सी होगी, व इतना आपको जान रखना है, एक जिस से related, आप बात करते हैं, मैन वर्ब की थिक है, तो मैन वर्ब देखिए, इसकी फोर्ट फोर्म कामे यह अथार्थ, वर्ब की फर्स्पोर्म के साथ में, आई एंजी का यूजिक होगा, इंपोर्टेंट कॉन्ट, इंपोर्टेंट रू हम लोगों ने देखा कि हवी की बात करते हैं, देखिए, इस टेंस में हम लोगों ने देखा कि हवी तो यहाँ पर यूजिली जाएगी वर्ब और वर्ब की बात करते हैं, मैन वर्ब की बात करते हैं, तो मैन वर्ब जो है, यहाँ पर काम मिली जाएगी, वर्ब के साथ में आई है इन दो जो बात है इन बातों को ध्यान रखना को अच्छा जी अब आगी चलते हैं हम लोग एक sentence के structure की उपर तो पहले में परते एक sentence का जो structure है इसमें चाहे वो affirmative हो, चाहे वो negative हो, चाहे वो interrogative हो, चाहे वो internegative हो, ठीक है, उनको already मैं यहाँ पर clear कर देता हम, तो सबसे पहले देखी, अपन एक simple जो अपना sentence रहेगा, उस simple sentence की बात करते हैं, ठीक है, अभी फिलाल जो है, simple sentence की बात करते हैं, फिर इसके concept रहेंग affirmative sentence रहेगा आपका, उसमें subject रहता है, उसके बाद में, उसके बाद में, जो helping वो यहाँ पर दे रखी है, वो, वर, उनमें से कोई एक आएगी, तो subject से पता चल जाएगा, वो singular है, ठीक है, उसके बाद में man web आईगी आपके, जिसमें web के साथ में ing का use क्या जाएगा, उसके बाद में other word का using होगा, यह आपका sentence structure का में लिया जाएगा, यह आपका sentence structure है, in affirmative sentence उसमें यह रहेगा, यह आपके affirmative sentence के structure है, ठीक है, अब देखिए, हम बात करते हैं, इसी का हम negative parts ले लेते हैं, ठीक है, ठीक है, negative sentence में क्या होता है, जिसे मैं नेगेटीव सेंटेश में क्या ह समझाता आ रहा हूँ आप तक यह के सेंटिस में कि जब भी निगेटिव सेंटिस होता है और उसमें आपको जो वो जू उसमें नोट लगाना होता है वह वू ऑचouve के बाद और फिर आपका अधरवर्ड आएगा इस तरीके से आपका ये नेगेटिव जो ऑधिंटोरillon स्टोर। पांडेटे न यहां पर जो रहें गर्यां। इसको ट्रूट आप से हम बनाते हैं हुए यहां पर सबसे पहले इसकी 5 देते हैं आउरो virus के वाइप यहां पर waż सब्यू chr लिखा जाए गा उसके बार में आका में मैंवर्फ के साथ में ^^ ए य कोई यहां और घ्रूप सब्सक्राइगा कौएभगा ks Youtube इस nag alas उसमें कोई भी डब्ल रड़ा सकता है वैन है वाई है, ठीक है, कोई भी डब्ल रड़ा सकता है उसके बाद में यहां पर आपका व sleek chi wr आएगा, उसके बाद आपका सब्जक्ट journalism रहेगा उसके बाद manvob के साथящager, उसके बाद object आएगा, उसके बाद other word आएगा, और उसके बाद question mark आएगा, तो एक बार वापस देख लिए, यहां interrogative जो sentence होगा, वो definitely यहां पर question mark लगाएगा, इतना उसी धर रखना, कि यहां sentence के अंत में question mark लगेगा, ठीक है, तो ज्यान दे, यहां पर आपको पहले हज़वी से sentence चुरू करना होगा, जब पहले यहां प्लेंक्स दे दिया जाता है, रिक्स्तान दे दिया जाता है, तो यहां पर आपको word में से कोई भी जो है, दोनों में से एक subject singular है, तो word इन दोनों में से एका युज़ करना होगा, अब बात करते हैं इसकी, इसमें तो क्या ह यहां पर इसके आगे का जो sentence है, वो रहेगा, इंटरूप negative, बात को समझ रहा है, यह structure मेंने एक साथ बताने का, इसलिए सुचा कि यहां पर यह दी में sentence एक साथ बताऊंगा, तो कम से कम आपके sentence जो structure है, जो पर टेक sentence का बनता है, वो तो कम से कम आपके समझ में आ जाए, फिर concept से हम लोग अलग-अलग इनका exercise करेंगे, ठीक है, देखते हैं, इन टू नेगिटिव जो पार्ट है, उसमे इसलिए करेंगा, फिरस्ट इसका sentence रहेगा, पार्ट रहेगा, वो डेफिनेटली इसी के कुणिंग चलेगा, वस एक note जो है, वो आपका आएगा, तो वजबर रहेगा, उसके बाद में subject रहेगा, इस्टूडेंट जो सबसे ज़्यादा गलती करते हैं, जो सबसे उटाएगा, वो डेफिनेटली subject के बाद में यूज में लिया जाएगा, ठीक है, subject बस नॉट, उसके बाद में मैंबब के साथ में ing, फिर उसके बाद में object, फिर उसके बाद में other word, और उसके बाद में question word, ठीक है, clear, उसके बाद में second जो पार्ट है, इसका according this sentence to wh word, उसके इसके बाद में watch, word, उसके बाद में देखेंगे, यहाँ पर आपका HV आ गया, तो definitely उसके बाद में क्याना जाएगे, subject आएगा, उसके बाद में note आएगा, उसके बाद man work के साथ ing आएगा, object आएगा, other word आएगा, और कोशिमा जिन्ने आएगा, तो guys दियान दे, यहाँ प आपर note को वो सही स्तान के उपर रखनी पाता है, तो ध्यान दगना, जब भी आपका sentence इंटेरू negative रहेगा, इंटेरू negative, तो confirm यहाँ subject के बाद में note देना है, और sentence यही नेगेटिव रहता है, तो यहाँ HV के बाद में आपको note देना होता है, किसमें, negative में HV के बाद देना होता है, और इंटेरू negative में subject के बाद में आपको note देना होगा, यह था इसकी परते के पार्ट के affirmative, negative, interrogative, इंटेरू negative के structure, ठीक है sentence, structure, अब देखते हैं इसकी परते के concept को कि कौन-कौन से concept आए, तब हम वहाँ पर अपना past जो continuous tense है, वो यूज में लें, तो देखिए, सबस से पहला concept देखते हैं इसका, साथ साथ exercise भी कते रहना इसका, देखिए, सबसे पहले concept की बात करते हैं, concept number first क्या है, देखिए, एसे कारी जो past में जारी रहे थे, एसे कारी जो past भी जारी रहे थे, कहने का मालब अब वो जारी नहीं है, जो past भी जारी रहे थे, ठीक है, जिनकी parallel process अली थी, वो काम होने में उनको समय लगा था, वो काम जारी था, ठीक है, तो ऐसे इस्तती में हम यहाँ पर past continuous tense को usage लेंगे, देखिए, पर I was playing game at that time, ठीक है, तो देखिए, उस समय में क्या कर रहा था, गेम केल रहा था, ठीक है, तो कहने का मतलब है, अब जब मैं गेम केल रहा था, तो वो एक past की process थी, ठीक है, और जो वो past की process थी, तो definitely मैं यहाँ पर किस काईज करूँगा, वो जो वर, इन में से, जो भी singular है, तो देखिए, आई के साथ में वोज काईज होगा, और यहाँ पर उसके बाद में, वर्ब के साथ में इसकाईज करना होगा, आई एन जी का, यह दू चीज जो शुरूप से जान देना है, आपको देखिए, फर्स्ट कोंसेप्ट क्या कहता है, ऐसे कारें जो past में जारी रहे थे, आई उस समय क्या कर रहा था, किस समय? उस समय जो पहले past खाता, और past के समय में क्या कर रहा था, गेम खेल रहा था, तो past में वो काम क्या था, जारी था, और past में वो काम जारी बताने के लिए, हम यहाँ पर past जो continuous अपना जो tense है, उसको follow करते हैं, ठीक है, यह आपका FIRST concept है, इस तरीके से इसके बहुत से एक्जांबल बनेंगे आप बना सकते पुरी कदमी है फिर भी आपको प्रोब्लम होती है तो डेफिनेट लिए आपसे पुछी है ठीक है सेकल कॉंसेट आपका क्या है देखिए देखिए तीन वर्ड याद रखना कॉंसेट नंबर तू देखिए तीन वर्ड याद रखना गेट है गेट है विकम है और ग्रोव तीन वर्ड है गेट विकम और ग्रोव देखिए पास्ट में ज्यान से सुना पास्ट में उत्रूतर ब्रधी इंक्रीज हास दिक्रीज बात को समझना पास्ट में उत्रूतर ब्रधी और हास के लिए आप में पास्ट कंटिनूस टरेंज को युजइ ब्रर में तेंपंए पास्ट में उत्तूतरूतर ब्रधी इंक्रीज हास डिक्रीज के लिए पास्ट a कंटिनूस टेंज करते एक्जम्पल की बात करते हैं देखिए इसमें कम्पेरिटी को कम्पेरिटी को भी यूज मिलेंगे जो अपनी कम्पेरिटीव डिग्री है उसको भी हो यहाँ बात खोलो करेंगे तो देखिए He Was Becoming Poorer And Poorer एक्जम्पल को देखिए क्या कहा रहा है Concept को पहले तो समझना अब concept में क्या कहा रहा है कि उत्रोतर वरदी यहनि एक उत्रोतर वरदी पहले इतना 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 आगे तक जाते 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 वरदी होती रही है और कमी होते होते और भी ज़दा कमी हो रही है दिन बर दिन कमी हो रही है, दिनों दिन उत्र दर यह के बाद है तो देखिए, he was becoming poor and poor, वह गरीब और गरीब होता जा रहा था, तो देखिए, गरीब और गरीब होता जा रहा था अब यहां पर इसकी प्रोसेस है, वह उत्र दर व्रती यहास के दिये है कि वो निरंतर रूप से उस समय पास्ट में क्या है, कि वो गरीब और गरीब होता जा रहा था, ठीक है, तो इस कॉंसेट को तुछा ज्यान चे समझना, कि पास्ट में कोई भी उत्रदर वर्दी, दिनों दिन वर्दी या हास की लिए भी हम पास्ट कांडिनियों स्केंज को य इस के है, क्योंकि यह सिंगूलर था, और मैं वर्दी यहां पर यह वर्द बता दी, इन तेरों को मैंने क्या बता दिया, वर्द बता दिया, तो इन्हीं के साथ में आईंजी का युजे होगा, इस बात को इसे ध्यान रखना, ठीक है, अब देखिए, एक्जाम में पुछे जाता है, इस बात को थोड़ा साथ माईने में सेट रखना, ठीक है, देखिए, कॉंसेट है अपना थर्ड, थर्ड कॉंसेट है, ठीक है, देखिए, मैंने लिखा यहां पर एक बात को समझना, इंट्रप्टिंग, एक्शन, और पहला इसमें यह लिखा, दूसरे लिखा मैं इसमें इंट्रप्टेड एक्शन, देखिए, इन दोनों को देखना है यह तो, क्या है, बातित करने वाला काम, बातित करने वाला कारी है, और यह क्या है, बातित होने बात को समझना देखिए interrupting action बात दित करने वाला कारिये और दूसरा में लिखा interrupted action बात दित होने वाला कारिये देखिए definitely मैंने एक sentence के दो पार्ट बना दिये तो close दो होंगे इसमें कोई लिकत नहीं है देखिए हम ऐसे sentence की बात करते हैं जिन sentence में conjunction बात कुश समझना जिस sentence में connection कोण कोण सा होता है when होता है while होता है or as होता है इन तिनों में बहुत ज़्यादा confuse हो जाते हैं जब हमारे किसी भी sentence में ये conjunction बन करके आ जाते हैं थीक है तो देखिए जब जब यह आपके sentence में इसे tense में आएंगे तो confirmly वहाँ पर ये क्या काम करेंगे क्या मतलब काम करेंगे ये ये आपके उस tense को past का जो भी आपके लिए action है उसको creative करेंगे आपके वहाँ दो close बनाएंगे ठीक है वहाँ पर कितने close बनाएंगे दो close बनाएंगे देखिए बात को समझना यहाँ पर ये जो conjunction है वो आपका जबजबी यहाँ पर आएगा अब हमें इस sentence के लिए देखना है कि कौन सा वो interrupting action में होगा और कौन सा वो interrupted action में होगा तो देखिए द्यान रखना यहाँ पर एक जो when है ये आपका केवल और केवल बातित करने वाले काम के लिए आता है और जो while है और जो as है ये आपका बातित होने वाले काम के लिए आता है ठीक है देखो मैं एक sentence के माते हैं से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ ठीक है कोशिश क्या समझना तो है no doubt बात को समझना है अभी मैंने केवल दो यहां पर वर्ड लिखे हैं, एक इंट्रप्टिंग एक्सन है और इंट्रप्टेड एक्सन है, बातित करने वाला काम और बातित होने वाला काम, देखिए, जितने बारिके से समझोगी उतना ही आपके लिए ये बेटर होगा, ठीक है, देखिए, मैंने क यहं पर एक्जामपल यही लिख मीठ देता हूँ V पर एक्जामपल यहीकर यही लिख देता हूं किसी प्रकार का यहां पर यही पर लिख एता हूं When I watch watching TV, my phone rang. While I watch watching TV, my phone rang. अब देखिए तीन सेंटेंज लिखे में यहाँ पर और एक सेंटेंज ओ लिख देता हूं मैं जो था? When my phone rang. I watch watching TV, चिक्खिए देखिए रे निचे-वाला सेंटेंज चलो मैं इसको उकक्वा लिदेताऊं इचेवाला सेंटेंज को हिपार इस्तो थाड़ा उपर सेंट कर केताऊं इसको लिद्धेता हूं में उपपर, चोते सेंटेंच को, सेंटेंच के था, ये सेंटेंच है, इसको में यावना जेता हूं, अब देखना, अब मुझे आप ये बताओ, इन चारों सेंटेंच में से सही कुन सा है, चार सेंटेंच दिये हैं मैंने, इन चारों सेंटेंच में आप अपने माइंड के अकोडिक सोचियें, ये सिह ही कुन सा है, देखना, पैला सेंटेंच इसमें दीया मैंने, वेन, माइ फॉन रहन, आई वाच वॉॉचइंड टीवी, थी्यक्ता है, अब इसको मैं बोलने को यूपी बोल सकता हूं, किसी भी तरीके से लिख सकते हैं, नोड़ाप्ट, ठीक है, क्लोज से दो हैं यहां, फिर और से क्लोज होनी चीए, फिर है उसके बाद में, फिर उसके बाद में, इन में से कौन कौन से सेंटेंस सही है, और कौन से सेंटेंस गलत है, चलो मैं थोड़ देर के लिए इन सेंटेंस को भी यहीं छोड़ देता हूँ, पहले इन दो की कहानी को स्वराट कर लेते हैं, ठीक है, देखी इन दो की कहानी क्या है, यह कह रहा है interpreting action यानि बातित करने वाला काम ठीक है जहां से सुनना बातित करने वाले उस काम में वेन ही आएगा वेन के बाद आपका बातित करने वाला काम आएगा और वो काम हमेशा आपका simple past में ही रहेगा बात को समझना यानि जब जब भी आप when का यूज करते हो इस प्रकार की close में तो वहां पर when के बाद आपको simple past sentence ही आपको देना है लिखना है when के बात जब भी आपके while और as आएगा तो इसके साथ में आपको continuous देना होगा इसके साथ क्या देना होगा आपको अपको continuous यानि when और while के बाद में को हैड़ेना होगा अब देखना, पहले इस कारे से ये भी समझना है कि कौन सा बादित करने वाला है, कौन सा बादित होने वाला है, पहले तो ये करेंगे अपने लोग, देखिए, सबसे पहले ये समझे, देखिए, काम कौन सा हो रहा था? टिवी देखने का, अब बादित किसने के, जब मैं टिवी देख रहा था मेरा फ़ोन आया, तो मैं बादित हुआ, बादित करने वाला काम कौन सा हुआ, mobile phone जो rang किया वो तो देखे बातित करने वाला काम when के साथ में simple past लगेगा तो देखे देखे when के साथ में simple past यानि when to का user रखा कोजी कर लिए rang यानि sentence आपका clear है और एक बात आँचे सुना when और while और as ये सबी एक साथ नहीं रहेगी यानि when और while कभी एक साथ नहीं आएगा इस बात का विस्ते जान रखना when while कभी भी एक साथ यानि दोनों sentence में नहीं हो सकते इस बात का विस्ते जान रखना तो ये sentence आपका क्या हुआ clear हुआ अब दूसरे sentence भी बात करते है when I was watching TV my phone rang देखे when when के बाद में क्या आना चाहिए simple past वाला तो when के बाद में आ गया continuous वाला तो sentence क्या हुआ आपका ये wrong ठीक है sentence क्या हो गया ये wrong ये sentence आपका गलत है उसके बात देखे when I was watching TV my phone rang अब देखे sorry while I was watching TV my mobile phone rang तो देखे while के बाद में क्या आगया continuous तो देखे definitely while के बाद में क्या आना चाहिए continuous आएगा कोई दिकत वाले बात नहीं है तो यहां पर हम किसका यूज़ करेंगे किसका यूज़ करेंगे continuous कर जो continuous tense हो रहा है यहां पर और उसके बाद में सिंबल पास्ट आपका बादित करने वाला काम यह हो रहा है तो इस इस तिम्हां किसके आप सेंटेज़ आपका सही होगा ठीक है वाई जब मैं या उस दोरान जब में TV देख रहा था मेरा mobile phone बजा तो देखे यह mobile phone बजा तो definitely काम जो हो रहा था कौन सा टीवी देखने का उसमें क्या केस ने बाद डाली तो बादित करने वाला काम यह हुआ और बादित होने वाला काम यह हुआ ठीक है उसके बाद में कि I was watching TV while my phone rang तो देखे वाईल के बाद में क्या आना चे continuous आना चे जो कि यहां क्या रखा है पास इंपर आ रहा है तो यह भी आपका गलत है तो sentence कौन सा सभी हुआ आपका चो था और दूसरा sentence ही है बाकि उस सभी sentence आपके गलत है ठीक है इस तरीके से आपको sentence देखता है इसके इंसोट ले दीजिए आप इसका ठीक है यह थी आपका सबसे important concept था और इस concept से बहुत बार examic question पुछे गए है student कहीं कहते हैं कि sir किसी भी sentence में जो when और while आजाता है तो हम उससे परकार की sentence को use case से करें ठीक है यह सबसे बड़ी समिश्या होती है तो देखे इसका एक बार लिखेंगी देखे next जो अपना concept है वो क्या है चलो देखिए बात करते हैं आगे कर जो अपना concept है वो क्या रहेगा राट कहले इसको किसी परकार की कुछ समश्या नहीं है इसमें चलो अब देखते है edge चलो edge का थोड़ा बाद में देख रहता है पहले एक वाइल का एक sentence हो देखे रहते है ठीक है देखिए चलो पहले edge का ही कवर रहते है edge edge का अपना edge का sentence भी वाइल के कोडिंग ही होगा वाइल के बाद भी कंटिनिस आए था यहां एक के बाद भी कंटिनिस आएगा और जो सेकिंड क्लोज है उसमें पास सिंपल आएगा वीटू आईगी जो वाइल का है वैसे ही आपको edge edge का जो है पार्ट है वो के लिए करना है बस आज के लिए इतना ही आगे जी की जो क्लास होगी उसमें सेस्वचे जो कॉंसेप्ट है उनकों सब्सक्राइब करेंगे थेंक्स और वाचिंग वाइडियो जाहिए